हेलो गाईज, वेलकम डू बैक माई न्यू ब्लोग, आज की इस वीडियो में मैं आपको गाउं के हर्याली के बारे में बताने माला हूँ, दोस्तों आपको पता ही होगा, गाउं में हर्याली बहुत होती है, और अलग अलग तरह के पेंड पहुत है जाते हैं, चलिए फिर च प्रगीचा है, और असमारक बना हुगा है किसी का, और देख सकते हैं आप पूरे पिछे खाली है, चलिए आगे को चलते हैं गाईज, गाईज, यह आप पीछे देख सकते हैं, ऐसे हमारे यहाँ बनाने के लिए कुछ रखने के लिए रखा जाता है, घास फूस का बनाया एक पूस की दिख रहा है, इस साइड में, चारो तरह बंंच फूस, रखा गया है, और यह देखिये उपर के साइड, देख लेए जान, रहां कितना मस भिवह रहा है, चारो तरह sacred 250, अ期 दिख रहा है और पीछे हमारे एक वहां पे है, और एक यहां पे है, जमआगे के तर पहली हम आगे की तरफ चल रहे हैं, पीछे देख सकते हैं, पीछे देख सकते हैं, पीछे कि इतने सारे बांस पड़े हैं, और बांसों की सबसे खास बात है, कि सबसे ज़्यादा थंडी अवा बांसों में आती है, और सबसे ज़्यादा साप इन बांसों में पाये जाते हैं. उड़ी बह की सबी जुबा हैं, हम हैं हजारों में अब की कमी जरा है, हर चीज खास है अब है जो है वह समा हैं, तुम रह सकी तो रह सके तो गाई वीडियो कैसे लगी कमेंड में जरूर बताएं और लाइक जरूर करें अगर चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हम आप लोग के लिए अलग-अलग जगा जाके अलग-अलग गाउं का नक्सा दिखाएं और कैसे घर रहते हैं वो सब दिखाएं चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लाम में तब तर लिए बार